नमस्कार, स्वागत है आप सभी दर्शकों का जन जागृत चैनल पर।
जन जागृत में आप सभी दर्शकों।
आपका अपना न्यूज़ चैनल सच के साथ।
ज्ञानपुर भदोही से जनजागृत न्यूज के वरिष्ठ पत्रकार ए के फारूकी द्वारा कवरेज की गई रिपोर्ट। जिलाधिकारी ने सेमराधनाथ माघ मेला का स्थलीय निरीक्षण कर किया बैठक। कोविड अनुपालन में होगा सेमराधनाथ कल्पवास माघ मेला, डीएम है कहना। सेमराधनाथ माघ मेला एवं कल्पवास की तैयारियों का डीएम आरिका अखौरी ने मेले आयोजकों के साथ बैठक कर स्थलीय निरीक्षण किया। इस अवसर पर जिलाधिकारी ने कोरोना संक्रमण के बढ़ते संभावित खतरे के प्रति सचेत होते हुए सेमराधनाथ माघ मेला एवं कल्पवास आयोजक से यह निर्णय लिया कि कोरोना टीकाकरण सर्टिफिकेट तथा एंटीजन नेगेटिव रिपोर्ट दिखाने पर ही मेले में प्रवेश आदि की सुविधाएँ प्राप्त होगी। उन्होंने मेला क्षेत्र में सभी एंट्री स्थलों पर पुलिस प्रशासन के द्वारा सतर्कता से कोविड जांच के बाद ही प्रवेश करने पर बल दिया। कोरोना टीकाकरण सर्टिफिकेट या एंटीजन नेगेटिव रिपोर्ट बिना दिखाए किसी भी श्रद्धालु को मेला में प्रवेश करने की अनुमति नहीं मिलेगी। उन्होंने मुख्य चिकित्सा अधिकारी को निर्देश दिया कि मेला क्षेत्र में आने वाले श्रद्धालुओं एवं कल्पवासियों की सुविधा के दृष्टिगत सिमरात प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र एवं मोबाइल टीम द्वारा टीकाकरण, एंटीजन टेस्ट एवं जीवन रक्षक दवाओं की अनिवार्य रूप से व्यवस्था की जाए। जिलाधिकारी ने सेमराधनाथ धाम का स्थलीय निरीक्षण करते हुए स्नान के बाद महिलाओं के कपड़ा बदलने हेतु अस्थायी चेंजिंग रूम का अवलोकन किया। जल निगम विभाग द्वारा लगाए गए अस्थायी हैंडपंप शौचालय क्रियाशील पाए गए। जिलाधिकारी ने सभी विभागों के अधिकारियों को निर्देशित करते हुए कहा कि मेले परिसर में अभी भी जो कमी दिख रही है उसे तत्काल पूर्ण कर लिया जाए। उन्होंने सुरक्षा के दृष्टिगत मेले में पर्याप्त पुलिस बल, बैरिकेडिंग, जल पुलिस, नाविक, गोताखोर, महिला पुलिस की व्यवस्था सुनिश्चित करने का निर्देश संबंधित अधिकारी को दिया। इस अवसर पर मुख्य विकास अधिकारी भानु प्रताप सिंह, एसडीएम ज्ञानपुर योगेंद्र साहू, पुलिस क्षेत्राधिकारी अशोक कुमार सिंह, अधिशासी अभियंता पीडब्ल्यूडी, अधिशासी अभियंता विद्युत एवं मेला आयोजक करुणा शंकर दास, मकर माघ मेला समिति अध्यक्ष रामबली सिंह एवं मेले से संबंधित पदाधिकारीगण उपस्थित रहे। डीएम ने कल्पवास मेले की व्यवस्था के बाद किया सेमराधनाथ मंदिर में दर्शन पूजन। जनपद के कल्पवास मेला स्थल सेमराधनाथ गंगा तट स्नानार्थियों के सुरक्षा व्यवस्था का जायजा लेते हुए बुधवार को सेमराधनाथ मंदिर में भोलेनाथ का दर्शन पूजन किया। जिलाधिकारी आरिका अखौरी ने कल्पवास मेला स्थल की सुरक्षा परखने के उपरांत पूजन अर्चन किया। इस मौके पर उन्होंने बाबा भोलेनाथ का सेमराधनाथ मंदिर में दर्शन कर पूजा अर्चना की। जिलाधिकारी ने सेमराधनाथ पर जुटी अपार संख्या में महिलाओं के छठ पूजन का अवलोकन कर मंदिर भगवान शिव का की पूजा अर्चना कर जनपद और देश के विकास के लिए आशीर्वाद मांगा।
फ्लैग मार्च कर अपर पुलिस अधीक्षक ने कराया सुरक्षा का एहसास, आचार संहिता और कोविड नियमों के अनुपालन के दिए निर्देश। विधानसभा चुनाव की घोषणा होते ही आचार संहिता लग गई है। इसके बाद पुलिस महकमा भी अलर्ट हो गया है। मंगलवार को अपर पुलिस अधीक्षक एसपी राजेश भारती ने पुलिस फोर्स और केंद्रीय रिजर्व फोर्स के साथ गोपीगंज नगर के मुख्य मार्ग सहित विभिन्न मोहल्लों में फ्लैग मार्च निकला। उन्होंने लोगों से कड़ाई के साथ आचार संहिता का पालन करने के निर्देश दिए। अपर पुलिस अधीक्षक के साथ Rajesh Kumar Shrivas assistant commandant CRPF, प्रभारी निरीक्षक गोपीगंज में पुलिस बल एवं पैरामिलिट्री फोर्स सीआरपीएफ के साथ थाना गोपीगंज क्षेत्र अंतर्गत कस्बा गोपीगंज से बड़ा चौराहा से पश्चिम महाल, खरहटी महाल, तुलसी टॉकीज, मिर्जापुर तिराहा, मुख्य मार्ग जीटी रोड, चूड़ीहारी महाल, जिला पंचायत बालिका इंटर कॉलेज, प्राथमिक विद्यालय गोपीगंज प्रथम एवं पड़ाव चौराहा होते हुए बर्नी बलबुथो सागर रायपुर व जंगीगंज में फ्लैग मार्च एरिया डोमिनेशन किया गया एवं शांतिपूर्ण वातावरण में कोविड उन्नीस गाइडलाइंस का पालन करते हुए सकुशल चुनाव संपन्न कराने का संदेश दिया गया। समारोह पूर्वक मनाई गई स्वामी विवेकानंद की जयंती। संत विवेकानंद उच्चतर माध्यमिक विद्यालय गोपीगंज में स्वामी विवेकानंद की एक सौ अट्ठावनवीं जयंती समारोह पूर्वक मनाई गई। नगर के गिराई स्टेशन रोड स्थित विद्यालय में प्रधानाचार्य अजय त्रिपाठी ने स्वामी जी के चित्र पर माल्यार्पण कर समारोह का शुभारंभ किया। समारोह में शामिल अध्यापकों के साथ छात्र छात्राओं ने कोविड उन्नीस गाइडलाइन का पालन करते हुए श्रद्धा सुमन अर्पित कर नमन किया। विद्यार्थियों को संबोधित करते हुए प्रधानाचार्य अजय त्रिपाठी ने कहा कि तर्क और बौद्धिक कसौटी पर जीवन की सारी क्रियाशीलता को तोड़ने वाले स्वामी मानवता के अग्रदूत थे। ज्ञान, कर्म और साहित्य की त्रिगुणात्मिकता शक्ति से संपन्न स्वामी विवेकानंद का जन्म ऐसे समय में हुआ जब प्राचीन कट्टरपंथी सनातन संरक्षणशील विचारधारा तथा नवीन एवं पाश्चात्य भावापन भौतिकवादी विचारधारा में टकराव हो रहा था। तब कोई दृढ़ संकल्पवान व्यक्तित्व ही भारतीय समाज के मानस को पहचान कर विखंडित समाज की नौका को डूबने से बचा सकता था। उनमें पूर्व और पश्चिमी विचारधाराओं के पर जागरण के पथ पर भारत को अग्रसर कर सकता था। उन्होंने देश के युवकों को ज्ञान के साथ शारीरिक बल अर्जित करने के लिए प्रेरित किया। इसी उद्देश्य से उन्होंने रामकृष्ण मिशन की स्थापना की। इस दृष्टि से योग्य मार्गदर्शन करने वाले ज्ञानी देशभक्त, धार्मिक एवं समाज सुधारक निष्ठावान सन्यासियों की उन्होंने परंपरा स्थापित की। इस मौके पर बेचन शुक्ला, शिवशील नारायण, नागेश धर दुबे, सूर्यकांत पांडेय, के के बिंद समेत अध्यापक और छात्र छात्राएं मौजूद रही।
पटरी बनाने के नाम पर विभाग मिट्टी डालकर छोड़ा, राहगीरों की बढ़ी दुश्वारियां। गोपीगंज रामपुर गंगा घाट मार्ग सड़क नवीकरण के बाद पटरी के नाम पर महज मिट्टी डालकर छोड़ दिया गया है। सड़क के बगल डाली गई मिट्टी वाहन चालकों के साथ राहगीरों के लिए मुसीबत बन गई है। गोपीगंज से रामपुर घाट होते हुए मिर्जापुर जनपद को जोड़ने वाली सड़क लंबे समय बाद नवीकरण कराया गया था। नवीनीकरण के साथ सड़क की ऊंचाई बढ़ जाने के बाद पटरी बनाने के नाम पर केवल मिट्टी डालकर छोड़ दिया गया, जो मुसीबत बन गया है। इसके चलते सड़क के दोनों तरफ कीचड़ हो जाने से साइकिल व बाइक सवार उसमें फंस जा रहे हैं। बाइक व साइकिल में कीचड़ भर जाने से जहां चलना मुश्किल हो जा रहा है, वहीं संतुलन बिगड़ जाने से बाइक व साइकिल सवार घायल हो जा रहे हैं। स्थानीय लोगों ने जिम्मेदार विभाग से गड़बड़ी ठीक कराने की मांग की है। दर्शकों को लुभा रही ज्ञानपुर में चल रही हस्तशिल्प प्रदर्शनी, कला का अनोखा संगम देख लोग मुग्ध। जनपद भदोही के ज्ञानपुर नगर स्थित इंद्रावती इंटर कॉलेज के सामने गिरधरपुर में हस्तशिल्प प्रदर्शनी का आयोजन किया जा रहा है। प्रदर्शनी का क्रेज खूब देखने को मिल रहा है। खास बात यह है कि इस प्रदर्शनी के जरिए उभरते कलाकारों को भी तराशा जा रहा है। हस्तशिल्प कला प्रदर्शनी दर्शकों को खूब लुभा रही है। कला प्रेमी यहाँ खिंचे चले आ रहे हैं। हरियाणा से लेकर राजस्थान और दिल्ली से लेकर पश्चिम बंगाल तक के कलाकार अपनी कला के नमूने लेकर यहाँ पहुँचे हुए हैं। इस प्रदर्शनी में सजी कृतियों को देखने के लिए रोजाना सैकड़ों कला प्रेमी पहुँच रहे हैं। प्रदर्शनी में सजी एक से एक आकर्षक कृति कला का बेजोड़ नमूना पेश कर रही है। चाहे लकड़ी या पत्थर की नक्काशी हो, श्याम वाराणसी की क्रॉकरी, खालिद मेरठ की खादी शर्ट, सोनू दिल्ली की कटलरी, शानू पानीपत का कंबल, आजमगढ़ के मुनव्वर की साड़ी, अमरोहा के अमीर मौलाना की जैकेट, कश्मीर के तारिक की कश्मीरी शाल, लुधियाना के आरिफ की स्वेटर की दुकानों आदि समेत तमाम तरह की कला के रंग यहाँ देखने को मिल रहे हैं। रोजाना काफी संख्या में कला प्रेमी और कृतियों के खरीदार यहाँ पहुँच रहे हैं। आयोजक रहमान ने बताया कि प्रदर्शनी में आने वाले दर्शक अपने विचार भी व्यक्त कर रहे हैं। प्रदर्शनी में कोविड 19 नियमों का कड़ाई के साथ अनुपालन कराया जा रहा है। खास बात यह है कि इस प्रदर्शनी के जरिए उभरते कलाकारों को भी तराशा जा रहा है।
चैनल पर दिखाए जाने वाले सभी न्यूज से अपडेट रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। धन्यवाद।